पूलपुर और गोरकपुर उप्चुनाव में मिली जीत के बाद से ही समाजवादी पार्टी खुद को और मजबूती देने में जुटी है इसके लिए एक तरफ अखलेश यादव लगातार पार्टी कारेकरताओं से मिल रहे हैं इस दोरान उन्होंने सियम आदित्यनाथ योगी पर भी जम करवार किया उप्चुनाव में मिली करारी हार के बाद से ही बीजेपी को एक के बादे कई छटके लग रहे हैं अब बीजेपी निता स्वामे प्रसाद मौरे को उनके दामाद नवल की शोर ने जोर का छटका थीरे से देते हुए समाजवादी पार्टी का दामन थाम लिया सपाध्यक्ष अखलेश यादव की मौजूदकी में नवल को पार्टी में शामिल किया गया इज़ोरान जीट से गदगद अखिलेश आदव ने एक बार फिर पार्टी कारेकरताओं का धन्यवाद दिया सियम अधित्यनात योगी पर तंसकसते हुए उन्होंने कहा कि उपचुनाफ की नतीजों से उत्तरप्रदेश को एक लाब सरूर हुआ है क्योंकि अब सूबे के मुख्य मंतरी विकास की बात करने लगे है रोजगार के मुद्दे पर सियम योगी को घेटते हुए अखिलेश ने कहा कि बेसिक टीचिंग सर्टिफिकेट कोर्स यानी बीटिसी के बच्चे आजकल परेशान है क्योंकि उनकी न्यूकती नहीं हो रही उन्होंने आरोप लगाया कि ऐसा इसे लिए हो रहा है क्योंकि इनकी न्यूकती हमने की थी अगिलेश ने तन्सकस्ते हुए कहा कि आप इन्हें नहीं तो कम से कम अपने लोगों को ही नौकरी दे दे DB Live की रिपोट